अब कंपीट करना चाहते हैं सब इंस्पेक्टर्स की पोस्ट के लिए जो अभी रीसेंटली अड़र्टाइज हुई है अड़र्टीजमेंट नोटिस नमबर 6 अफ 2 0 2 1 डेट 21st अफ 2 0 2 1 जिसके माध्यम से तक्रीवन 800 वेकैंसिज अड़र्टाइज हुई है होम डिपार्टमेंट की तरफ से जो रेफर हुई थी जेन के ससार भी को फर सेलेक्शन इस एड़र्टीजमेंट में एक कंडिशन है जिसमें मीनिमम एज 18 साल और मैक्सिमम एज अठाई साल रखी है जनरल कैटिगरी के लिए अब केंडिडेट्स जो एस्पायर कर रहे हैं कंपीट करने के लिए उनका एक ग्रीवन्स है कि 2016 में लास्ट अड़र्टीजमें निकली थी तक्रीबजन 5 या 5.5 साल के बाद यह दोरा री अडबर्टाइज हुई है तक्रीबण 800 वे अच्टाईस जानते हैं कि वेकैंसी जो है साँ इनसक्टर की हार साल एक्रू होती है जब कोई साँ अनसक्टर परमोट होता है इनसक् Taar बनता है उम instagram इंसक्तार के खाली हो को एक वार्निंग दी थी वर्चुली कि आप जो हैं अडाकिजम पे अडाकिजम प्रमोट करते हो सब्स्टांटिवली वकैंसी हर साल रियाडवर्टाइज नहीं करते वह सुप्रीम कोड की अब्जर्वेशन से क्यों लेते हुए जेंड के में रूल्स बने थे जम्मू एंड कश्मीर रेफरेंस टू पब्लिक सर्विस के मिशिन एंड जेंड के एससार भी रूल्स तूसन फाइव उन रूल्स में साफ लिखा है रूल टू है कि डिरेक्ट रेक्रूट्मेंट वकैंसी चाहे वो सब इंस्पेक्टर्स की हों चाहे कोई और हो वो साल में दो बार जो है पिछले पांच साल में जो बच्चे उस टाइम 18 साल या ग्रेजुएशन मिनिममम इलिजिबिल्टी है ग्रेजुएशन 21 साल से पहले नार्मली कोई करता नहीं है तो साथ साल उनको चांस मिलता है तो अगर ये पांच साल में दस बार पोस्ट एड़टाइस हुई होती तो उनको तो एक चांस मिला कईयों को एक भी नहीं मिला होगा तो ये जब रूल में प्रवाइडिड है कि हर साल वेकैंसिज एड़टाइज होनी है तो क्यों नहीं कहीगी रूल थ्री और रूल फॉर में लिखा है कि जो डिपार्टमेंट नेगलिजेंट होगा इन को गेस्ट पोस्टे रेफर करने में उसके खिलाफ एड्मिस्टेटिव एक्शन होगी अब बताइए फेलियर ब्यूरोक्रेट्स की है फेलियर आफिसर्स की है और नुकसान किसको हो रहा है कैंडिडेट्स को हो रहा है वह यह जो कोई बैग नहीं कर रहे हैं अपना लिया होता नहीं सेलैक्ट हुए होते तो उनका कोई राइट नहीं था अब इनका राइट जो है वह यह कर रहा है वह को रहा है का रूल के अंदर रूल किस्देश्टार्स को बिलट करती है तो अपने ही डिच्प से क्षमीर से ये एक request है कि इन बच्चों के साथ justice किया जाए और जो injustice इनके साथ 5 साल में हुआ है उसको undo किया जाए और as one time exception इनको 5 साल की relaxation अपर एज में 28 साल से बढ़ा के 33 साल या 32 साल तक one time दी जाए ताकि इनका जो right है जो take away हुआ है वो इनको restore हो इतना ही मेरा can है और इससे एक चीज़ और होगी देखिए selection board या पिएस से selection क्यों करती है ताकि meritorious बच्चे आगे आएं और ये 800 vacancies सिर्फ 2021 की 21 में create नहीं हुई ये वो vacancies जो 2017 में 18 में 19 में 20 में और 20 में अक्रू होई है आपने club करके एक ही साल में इनको advertise कर दिया और एक ही जटके में बोल दिया कि 18 minimum age 28 maximum age अगर आप स्तारा की vacancies स्तारा में advertise करते एठारा की एठारा में करते 19 की 19 में करते 20 की 20 20 में करते तो 21 की आप करते तो तक्रीबन 100 vacancies होनी थी अब इन candidates का पिछली 700 vacancies पर राइट जा रहा है तो मेरी आपके मादियम से लफटनेट गवरनर साब से यही अपील है कि अगर आप इन बच्चों को चांस देते हैं इन 800 vacancies के अगेंस्ट ज़्यादा बचे कंपीट करेंगे और जब ज़्यादा excel करे सबसे number one आजाए merit में तो इसलिए यह ना ही उन सिर्फ बच्चों के साथ justice होगा बलकि belt force जो police force है इसमें भी meritorious बच्चे select होंगे और अच्छी service render करेंगे पबली को और law enforcement agencies को इसमें benefit होगा चन्माथा मेरा एक सवाल आप से हैं इस और आपने का कि यह जो आट सो पोस्ट भी निकाली गए हैं यह भी तस से के फॉर्म फिल अप होंगे 2016 यह सवाल बिल्कुल ठीक है आपको याद होगा लास्ट इयर कोवीड की बज़ा से जेन के combined competitive examination जो पीएसी ने कंड़क्ट करना था बच्चों ने रिक्वेस्ट की थी लफ्रीन गवर्नर साब से कि हमें एक साल की relaxation दी जाए यहां तक मुझे याद अगर मैं गलत नहीं और इकठी अब क्लब कर दी तो इन बचों का राइट बनता है इनको relaxation मिलनी चाहिए क्यों आदेविए लग्रावन